प्रिश है कि ये recording का इससा बनों चाहिए ये बाते हैं ये नहीं बनना चाहिए क्योंकि रसमी बाती है कुछ और तरह की होती हैं और सवाले से ये जो हमारे आवबाब हैं ही हमें बता सकते हैं आपको रेक्टिन तो पहले सबसे पहले तो तारुफी करिवार जो है वो पोने चानीज और आप जाप बाई वन जो है वोफना तारुफ करवा देए तो ताकि शुनासा ही हो जाए सबसे पहले में अपना नाम बताओं यह नाम को आप लोगों ने लिखाओं को भी देख लिय कि शुनास मेरा नाम है और आपकाव मुसाय का सबक में इंशालाब लजी भी यहां पर आप अपकार शेयर किया करूँगा उतनी तारे में लोगों और आप भी मेरे लिखाई हैं तो एक दूसे से मिलकर इंशालाब लजी भी आपकार सीखेंगे इलम के रसूल के हम लोग य इस उमते मुहमदिया अना सौल स्वाब लुस्ति वास खुसियाद मेंसे एक आहम खुसियत इलम की खुसियत है अल्मार लिखनी तरफ से इस उमत को इलम और इस उमत के जो नबी है उनको इलम की वो अजीब वरीब शान अदा की इन जैनली से पहले किसी भी उमत के अंदर और इलम को हासिल करने के फ़जाय, नबी गरीम से अंदर अल्ला जल्ला जला दालू ने बुरान पाह के अंदर खुद इलम हासिल करने की फदीलते हैं और इसके बारे में बहुत सारे इर्शादात हैं, जिसमें से एक वातरा की आया है इसके अंदर तो इलम हासिल करने वारों की एक ऐसी अजीब शान बियान की गई है कि इस दो रुपू के अंदर अल्लाह रब लिजद माल के कुछ आख्राम बियान संबा रही है कि माल को कवारा कैसे जाएगा और माल को हासिल करने के बाद उसको कैसे समाना जाएगा और कैसे उस दोता किराम में फर्च किया जाएगा और फर्च करने के क्या अदाब होने चाहिए और आखिर के अंदर ये उसके मसारे को कहां कहां पर उस माल को फर्च किया जाएगा उसमें से एक मसरफ और एक जगा जहां पर अल्ला के रास्ते में माल फट्च किया रहा है तो उन लोगों की निशान रही फरमाईगा है जो अल्ला के देन को और अल्ला के इल्म को पढ़ने के लिए अपने आपको वकफ कर ले तें खैबों मसरफ हमारे एक मौद में बहुत नहीं है बल्के उन अहल इल्म की एक शान्थ में सायथ के अंदर व्यान की गई है वो यह है कि उफसिरू फी सबीरिल्लाहिलायसुदियू नजर्बन फिलहुदू कि उन्हों ने अपने आपको इल्म के लिए पाबंद कर लिया हुए और उनका पाबंद होना, ऐसा पाबंद होना है जैसा कि किसी बगयर पॉंख और बगयर तांगों वारे शख्स का अपने आपको किसी जगह पर महगूस कर लेना, किसी जगह पर पाबंद कर लेना कि वो अपने आपको पौंट कर लेता है एक जगा पर कि मैं यहां से निखनूँगा ही नहीं तो ये लोट जो हैं इन लोगों से मुराद अहल इलम है जो इलम हासिल करने के लिए अपने आपको अल्ला के लिए मकफ कर देते हैं और खरून अूला के अंदर इसकी बहुत सारी मसारी कमारे सामने आती है गुलामी का जो बाब है आज के दौर में यह समझा जाता है कि मुस्लमानों ने इनसानों को गुलाम बनाया और शायद इनसानी हुकूप की फिलाफ वर्दी करते रहे पामाली की जाती है लेकिन अहल इसलाम ने जिन लोगों को गुलाम रखाता है उन लोगों को गुलामी के सासा इलम सीखने के लिए वो नादिर मवाके फराहम किये कि बहुत बड़े-बड़े मुहदिसीं और बहुत बड़े-बड़े फुकहाय कि रामी महां मुखारी के असातिता के अंदर present a जोलाम होता है जो गुलाम है आम हसल बज्री कर दिए होलाम के साथ जाद है तो ये इनल्म के लिए अपने आपको वकफ कर लेना अपने आपको इनल्म के लिए मकभूस कर लिए ये एक बहुत बड़ी समान की बात है और अरहमदुलिल्ह आज अपने 24 गेटों में से कुछ वक्त के लिए अपने आपको पाबन कर लेना कुछ वक्त के लिए अपने आपको वकफ कर लेना इलम के लिए इसकी साहथत आज मुझे और आपको हासित हो रही है अरहमदुलिल्ह और इलम की फजीलत के अंदर इमान मुवारी रह्म उल्ला ने किताब इमान के बाद जो बाबुल इलम और किताबुल इलम काई की है उसके अदर वे इत हदीश लाएगे हैं कि क्यामत कम आए बाब इलम का है और अधीस इशार फर्मा रहे हैं कि क्यामत का वुकू कब होगा उसके ज़िए मुस्सिदल अमू इला गई आहले कि जब कोई मुआमदा किसी गयर आहल के हवाले कर दिया जाएगा जो उस काम को निप्टाने का आहल नहीं होगा तो क्यामत समझो आगे तो मुहतिसीन ने और शुराह अधीस की शरा बयान करने वारे जो मुहतिसीन थे उन्होंने कहा कि क्यामत की किसमे हैं दो किसमे बुद्यादी दौर पर हैं ये क्यामत एक उगरा है और एक क्यामत एक उगरा है कियमत ने गज़ा हुआ है जब यह कियास के दुन अटन पर निया जा है जब यह दूझा बूर। खालियो कियास दस्मे सोग्रा है की किसी भी काम की या किसी भी प्रचेक्ट की कक्षी tutti कोड़ी के लगुष उस वक्त चुरू हो जाती है जब को लूत ऍवूर। कि जावुसिदल अम्रू इलावे गया हैं गयर आहल के सपुर्द कर दिया आपने काम तो समझ लीजिए कि उस काम की तबाही होगी है यह इमारत हमने तामीर करनी है और किसी माहरे तामीर के इलावा हम गयर माहर के हवाले इस प्रोजेक्ट को हम कर देंगे वो इसकी डिजाइ और इसकी तबाही का अवाद होगी है इमाम गुपारी रहिम उल्ला इस अदीश को लाकर यह बताना चाहते हैं और क्यामत की जो नशानियां बताई जाती है उसका मकसद कि हरकिस नहीं होता कि क्यामत आने वाली है और अब हाथ पे हाथ धरकर बैठ जाएं और अब इंतजा करना शुरू करने के क्यामत आजाएं बस बल्के नविय करीम सल्वाद की इन तम्रीहात का मकसद यह है कि जब इस तरह की अलामात नमुदार होना शुरू हो जाएं तो हद तो गुसा उनको इरिडिकेंट करने के लिए उनको जड़ से उखाण पैटने के लिए तुमें कार करना फर्मा और सरगता हो जाना चाहिए इसके लिए फौरण अमल की राख पर आजो और उन अलामतों को जिस हद तक तुम पतन कर सकते हो इलिमिनेट कर सकते हो उनको करना शुरू करतो तो तुम्हारे लिए क्यामत की निशानिया बताने का मबस्त यह है और इमाम इस लागर यह बताना चाहते हैं कि हर मौामले का आहल पैदा करना तुम्हारी दिम्मेदारी है वाशरे वारों की यह दिम्मेदारी है कि अगर वो इस दुनिया को चलाते हुए कोई काम भी सरग्जाम देना चाहते हैं तो उस काम की तक्मेल के लिए उस काम का आहल उस काम क करने की सलाहित रखने वाले अफराद जो हैं वो पैदा करने इनके दिम्मा है और यदिनन इसी भी काम को पैदा करने वाले अफराद जो हैं वो इन्ही दसकाहों से पैदा होंगे इन्ही उलूम के जरीए से जैसे जैसे इल्म को दिखा जाएगा तो उसी के नतीजा के अंदर अहल पैदा होंगे और मौामदात को तबारी से बचाकर दुर्ष्ट की किरापन लाया आख जा सकेगा तो इल्म कितनी बड़ी चीज है दो उस अवाले से या आप दुराब के साथ एक बाद शेयर की मैंने और खुद जनाब नभी अकरीम से लिवारी वसल्म को हुसुल इल्म की दौा दुर्कीन की जाती है उनके लिए कोई इल्म की कमी थी अर्गेज नहीं लेकिन इसके वावजूद उनको ये दुर्कीन की जा रही है कि आप अपने परवर्दिगार से अपने रब से ये दौा कीजिए कि ए रब मेरे इल्म के अंदर दाखा फर्मा दीजिए और ख़द मुस्ताव और ख़दर का वाकिया वो इल्म हासिल करने के लिए अपने उस्ताद के सामने पामाग हो जाने की एक अजीब और ख़दर के सामने अपने आपको मिटा घाला जाकर उन्होंने किस मकसद के लिए इल्म के हुदूर के लिए वो इलम जो तक्विनियार का इलम था वो मुसा अलिए सलम को नहीं था वो हासिल करने के लिए उन्हें हदर्द फिदर के सामने जाना पड़ा और वहां पर जाकर जानुए तलम्बुस तैह करने पड़ा वहां पर जाकर उनके सामने बैठना पड़ा उनके साथ रहना पड़ा, जहां जहां वो देकर गए, जिन जिन रास्तों से गुदारा, उन तमाम रास्तों से उनको गुदारा पड़ा और इलम के फदाई के अंदर, आप लोग यह सुनते रहते हैं जाने वारे और ना जाने वारे पराबर, वो सकते हैं हर्गित ये पराबर दिने वाले की क्या शांग है हमारे हागे महमान आता है, तो हम उसका इस्तिक्बार करने के लिए सजावटें और तज्मीन और राइश करते हैं अपने उसर के मताबक, अपने अंदाज के मताबक, अपने रवाज के मताबक तो अल्लः रभन Storage भी अपने घर से इलम हासिल करने वाले शच्छ के निकलने पर अपनी नूर्य मखडूव के लिए उसका इस्तिक्बार करवाते है हमारे हम वावना बोले जाता है ग्रेड कार्पिट वेल्कम किया जाता है ग्रेड कार्पिट बिचागर किसी का इस्तिक्वाल किया जाए तो अल्लह रभुलिज्ट इस नूरी मफ़ूदू को ये फिर्माते हैं कि अपने पर जो है वो इनके लिए बिचा दो ये फजीलत इस वकट अल्हम्दूल्ला सुम्मा अल्हम्दूल्ला सभी अज़ाद को आसे है कि जब धर से निकलते हैं आप इस नूरी मफ़ूद जो है वो आपके परों तले पर बिचा देती है और इसकी दोरों माने मियान किये गहे है कि बास दाब ने तो ये कहा है कि वो पर बिचाने का मतलब ये है कि वो अपनी परवास रोख देती है और बास दाब ने कहा है कि ये भी बड़ीद नहीं है कि वो अमनन एक ताले जिनम के कदमों के नीचे पर मिचार जेते हैं अगर्चे हमें महसूस नहीं हो रहे क्योंकि उनका वैसे ही जो उनकी existence है यहाँ पर हमें महसूस नहीं हो रही तो यह वजीलत मुझे और आपको हासित हो जाती है जब हम इनम के लिए अपने घर से निकलते हैं और नबीयकरीम स्लिए अखने लगाई की वाय वाय कि स्लिम का एक इंशना फौर्मान है इस अब ताले मिर्म अल्लह के रजा की फाते इनम हासल करने के लिए निकलता है तो वह ऐसा ही है जैसा कि जिहाद करने माला अल्लह के रासते में अपनी जान लेकर निकला हो जो मुजाहिद की फदाइब है वही इसके फदाइब है और बार रिवायात में आता है कि मुजाहिद के गोड़े के जो बॉलो बराज है और शरीद कर जो फून है अगर्चे वो नापाकियों के अंदर शुमाद होता है लेकिन वो भी मीजान के अंदर तुलेगा तो ऐसे ही एक आलिम और एक तालिम की स्याही और उसके औराच जो हैं ये भी कल्पों मीजान के अंदर तो लेड़े है ये इलम की वजाएब मैं आप से तरफ इस बात के लिए के हमारा सबब जो पढ़ना चूं करना है हमने उसके लिए हमारे लिए कुछ थोड़ी सी मोटिमेशन हो जाए और नभी करीम स्लिए लगा जाएब में ये इर्शाद नमाया कि जब इलम हासल करने के लिए तालिम निकलता है घर से तो अल्ला ताला अपनी तमाम मुखलूग के जिम्में एक नाम लगा जाएब लिए अपनी पूरी मुखलूग हर किसम की मुखलूग बदार फरवाई को तुसादीज के अंदर कि खाबो हुआ पूरने वाने माड़े पृंडे हों बियों मे रहने वारी चूंतिया और एक चूंतिया और खाबो समूनदट के अंदर एंदेव बाली मुखलूग हूं ये सारी की सारी मख्लूकात जो हैं वो अध्लात आदा की तरफ से एक जिम्मेदारी पर मामूर हो जाती है और जिम्मेदारी है कि इस तालब इडिये इस पर उफार करें इसके लिए पक्षश की दौा करें ये सभी आदीस जो आदा जिम्मेदारी में के फरामीन है वो मैं आप अध्लात के सामने अर्स कर रहा हूँ कि वेलर्ड किसम की जो आदीस हैं मौत बर किसम की जो आदीस हैं उनके अंदर ये सारे के सारे फदाईल है और इससे के थी बहुत लबे लबे फाल और बड़ी या इसके अदर वो अहैं और जो हमने उल्मान खास्री करना है आपकामु मसाइLा वो आपकामु मसाइद की शकल में भी हो सकता है वो मुंतफ़ अहादिस की शकल में भी हो सकता है वो कुराने करीम के अलफाज की शेकल पर भी हो सकता है और वो अकाविद की जो बाते हैं तीनी लिटरिश्टर के उन्मान के वाले से आपका सब्बच है उस उन्मान से भी वो इलम की बाते हैं आपके साथ शियर होंगी आप पढ़ेंगे इंशादा हो जदी अलफाला हम सब को इस्तवा मत नसीद फर्माइए तो इन तमाम चीदों के वुदूल पर अल्ला ताला की तरफ से क्या आज़र मिलता है मेरे और आप के सामने यहां पर अगर कोई शब्स आ जाए जो दिन के अंदर एक सौ नफल अदा करता हो तो हम यदिनन उसको देखने के लिए लग्केंगे आगे बढ़ेंगे उसे मसाफा करने की पुश्श करेंगे और इसके बढ़ता रगए एक हजार मुआफिन के अंदर 24 केटों में अदा कर लिता हो तो उसके लिए कि इतनी बड़ी साध़त की बात हुए है और हम अपने आपको भी साध़त में समझेके के हम उसकी ज्यारत कर रहे हैं कि ये शब्स आदार मलत पढ़ रहा है बसाते हुन पढ़ना यदिमन मेरे लिए भी मुश्किल है और आप के लिए मुश्किल है तबीन हाजात भी लगी हुई हैं तो यह भी धुम्हार्व भी वारे बिदियात भी भी ही है, लेकिं किल्म दीन के एक मसहला पढ़ दें पर क्या आजर मिलता है नभी अच्ट्वाद लीई फ़रू का फर्मान है कि सो रत नुवाद पढ़ने के से बढ़ए कर किल्म इंभ देन का एक मसला सीख लिए, किसी भी खосьकता है हो खकाम उल्माइन के साथ खास लिए दीर खनात के अलब भी इनका मसला है और अगर एक मुकंबल बाप, मुकंबल चैक्टर आप लोगों ने सीख लिए सारे बेलों ने सीख लिए तो उस पर एक हजार वक्त नवाफिज का सबाब है ये सारी के सारी चीज़ें हम हासिल करने जा रही है और हम अपनी नियत और अपनी तबज्जो को इन बातों की दिरफ जैसे जैसे हम अपने देहन के अदर ये बातें बिठाएंगे लेकिन इलम की निशित में जब तक आप पैठे हैं तो आप इन तमाम अज्रों सबाब के मुस्ते हो रहे हैं तो ये कुछ गुछ गुदारशात थी इलम के हवाले से ही जो हम हासिल के इसके इलावा बहुत सारी बात इलम भी गुफटबू हो सकती है ये तुनों तक इस पर गुफटबू जारी रहा सकती है कि इलम हासिल करने के क्या क्या फजाए लगा दे हमारे लिए रिख्यर होने है और इसके अदर ये जो तक्सीम है दीनी और असरी तानीम की बाग पकादर ये करते हैं बात लोगों की ये राय है दो राय है इसके अंदर ये नि हमकार जा सकता है कि इसमें दूसी डाय में ये दोनो राय मौजूद हैं बात लो गये भात के दाएंगें से एक सारे के सारे वजाएं पीमि दीन के साथ वा Pack नेगा है और बात लो गये हैं गसा ने हैं और उ धाने लिएमि लौह harder घ्यूनी के सारे हैं अज्वर समाब का बाइस नहीं है और फिर इलम से बढ़कर कोई और चीज नहीं होती जब इनसान के पास इलम होता है इससे बड़ी दौलत कोई नहीं होती और अगर किसी श्वर्स के पास यानि मैं और आप अगर आज ये खाहश कर नहीं है कि हमारे पास दुन्यावी मादो दौलत को अर्बंदर ही चाहता है जिस भी इतहा पर पहुंगे वहाँ पर भी उसके लिए आगे कुछ ने को और खाहशी होती है उसके दिल के अंदर लेकिन इलम एक ऐसी चीज़ है कि अगर मादो दौलत लेकर किसी श्वर्स को इलम दे लिया जाए तो वो इस पर इतने नाम इस्तियार कर लेता है और वो मादो दौलत से कनारा कशी करने के लिए राजी हो जाता है लेकिन मादो दौलत वारा जैबो किसी भी हल तक जाकर दहा को नी होता है सकरा का जो मजमुवा होता है उसको ताबीर कर दिया जाता है फिक्फ से फिकव भी चेह जाता है। लेकिन असल लखे अरभी मान का फिक्फ है फा और हाँ फिक्फ that का मतलब होता है गहरी बसीरत किसी चीज़ की इंतहाई गहरी समझ यह इसका लुबवी माना है लुबव और डिक्षिनर्जी के अंदर इसके मीनिंग इते जाते हैं फिखते वो ये होते हैं कि गहरी समझ और बसीरत किसी बात की गहरी समझ हासित हो जाना इसको कहने जाता है कि फिखत है और दीन के फिखत इसके हंदर फर्मान है कि मैं युरिदि ल्लाहु बीनी खेरन युफटिकु फिद्नी कि अल्लाहु रभु लिज़त जिसके साथ भलाई का इरादा कर लेते हैं उसको दीन के अंदर तफ़क्व नसीब फर्मा देते हैं उसको फपाहत और फ़की वो बन जाता है उसको दीन की यही समझा जाती है फिद्ध के वारे में आम तोर पर कभी-कभी ये गलत फहमी हो जाती है गलत फहमी के कई असबाब हो सकते हैं कि शायद ये चीज़ पुरान सुन्नत से अल्ला और अल्ला के रसूल के फरामीं से हट कर कोई अलग से कोई चीज़ है ये गलत फहमी हो जाती है बसावकाद तो इस बात को समझ लेना चाहिए कि फित्ध जो है ये पुरान सुन्नत से अलग कोई चीज़ नहीं है शरीयत से हटी कोई चीज़ नहीं है बलके ये एने पुरान सुन्त और एने शरीयत है वो कैसे अभी उसकी वजाद आजाएगी आप वजाद के सामने के शरीयत के जितने भी आखकाम हैं मेरे और आपकी दूदिगी के मुताज़े वो हमारी इंपरादी जिंदगी वो वहां पर भी शरीयत हमारे तरफ मुतवज़े होती है और हमें आखकाम लेती है शरीयत और हमारी इज्तमाई जिंदगी वो सोशल लाइफ हो हमारी उसके अंदर भी शरीयत हमें रहनुमाई अता करती है वो हमारी खान्दानी जिंदगी हो वो हमारी सियसी जिंदगी हो वो हमारी मौाशी और मौाशती जिंदगी हो किसी भी नौयत की जिंदगी है उसके अंदर शरीयत हमें रहनुमाई अता करती और इस रहनुमाई का बुन्याती मंबा सरचश्वा और माफिस सोर्स जो है वो कुरान सुन्नत है कुरान सुन्नत से ही हम अपनी जिन्दगी की रहनुमाई देंगे तो कुरान और सुन्नत से हासिल की जाने वारी रहनुमाई जो हमारे अमली अहकाम के मुतादिक हो उसको फिक का आदा फिक की तारीज ये है हुवाल इल्मू बिल अहकाम शर्यति अमालिया अगर लिखना हो तो लिखाजा सकता है ये वायस कौन ने हैंगे वनुमाई पर के ये मैं इसकी जो डेफिनेशन है फिक को हम दिखे तामी लिखे पिक को हम अब्स लिखे supports हो अब्स जी अब्स अगर कोई लिखना चाहें जो आप लिख सकते हैं कि फित नाम है शरीयत के उन आखकाम का जिनका तालूख हमारी अमली जिन्दगी से अप्रेक्टिकल लाइफ से जिनका तालूख है अरबी लिखना चाहें तक भी ठीका और अगर उर्दू में लिखना चाहें जो भी आप लिख सकते हैं कि फित अखकाम शरीयत के उस मजमूए का नाम है जिसका तालूख हमारी अमली जिन्दगी के साथ है पहली बात बिसमी है और दूसी बात ये है कि ये शरीयत के अखकाम जो हमारी अमली जिन्दगी के साथ आद्मूप रखने वाज़े हैं ये हासिल कहां से होते है सोर्स कौन सा है कहां से हम इनका इस्तिमबाद करते है कहां से इनका वुशूर होता है अन अदिल्लतिहत तफसीली या पहली बात ये है कि आखकाम जो हमारी अमली जिन्दगी से है शरीयत के कुछ आखकाम ऐसे हैं जिनका तावलूख हमारी अमली जिन्दगी के साथ नहीं है कोई मिसाल दे सकते हैं हमारी अवेल बड़ा साथ क्रिंट देता हूं आगे तो भी जबात को चलाती है कि हमारी अमली जिन्दगी से नहीं है बलकि हमारी स्विकर से है हमारे इक्सासात से है हमारे जज़वाद से है अफीदा मिसकूल ठीक है और अरबी लेंग्विच अरबी लेंग्विच खैर लेंग्विच तो व्मारी अम्मदी जिन्दगी होती है जबान के साथ तो उसका तकलूम करते है ज़ुँद की लिएसी है बातनी उलूम से मेरी मुराइब है वो आमाज जिनका तालूख हमारे दिल के साथ है मसरन हाम जी बिल्कुर हसर लालच तकबुद गुरूद कीना गुवस ये नेगिटिव जी बें पोजिटिव खुलूस खुलूस बकवा जना नियर लिल्लाहियत अखलाग ठीक है और बुर्दबारी परदाश बेलकुल तो ये चीज़ें जो हैं ये फिक के दायरा में नहीं आएं ये बताते कि ये मैंने ये बात की थी कि हम कहलें कि जिसका ताजूख हमारी अमली जिन्दगी से अमली जिन्दगी से जिनका ताजूख है वो है कौन से जिन नमाज रोदा हज जकार सियासत मौशरत मरिशत हमारे आईली कवानी खांदानी निजाम के जो वसायब निकाह दलाग इंदत के मसायब ये सारे के सारे हमारी अमली जिन्दगी के साथ थानुक रखने वारी है तो फिक्ष के अंदर जो हम डिसकस करेंगे जिन चीजों को आखकामों वसायत उन्वान से हम बढ़ेंगे वो हमारी अमली जिन्दगी के साथ थानुक रखने वारे आखकामेशन ही है तो एक बात और दूसी बात यह रहा है कि इनका रुसूल जुबान ज्यादा परचीता तो नहीं मसूस करता है क्यों जुदू मुखावरा पसावकाद हम लोगों का खुड़ा पर चिद्धा हो जाता है तो अगर बिला तक अनुफा आप जिसमें एक कह सकते हैं यह बात समल नहीं आए उसमें आप एंडलिस करके पूछ सकते हैं यह कोई मसला नहीं है यह एक लफ़ज है खुड़ा सा जिसकी बदाहत करूगा तो गोया के फिक्ष की तारीफ के अंदर बाई डैफिनेशन फिक्ष के अंदर यह बात शामिल है कि वो हमारी अमली जिन्दगी के मतलक मसाइब का हल बताया जाएगा और उनका मंबा और माख़ज जो है वो सिरफ और सिरफ पुरान और सुन्दत होगी ख़ीज होगी इससे बाहर नहीं हो सकता हो तो दिल्लाय तस्तिरिया जन्हें वो या पुरान होगा या उश्ष भीजिइश होगी इस से बाहर नोची हर्किस नहीं होगी सहाबा एक्राम और्जवान अबबा या लीमित में से किसी सहाफी का वाक्या है फिखी उसकी हैसीएद क्या है उस मसाला की वो मैं अजनी करने जा रहा है सिर्फ एक मिसाल में आचा रहा हूँ तो उन्हों ने कहा कि आपने यह मस्ता कहां से निकार दिया है लगता है ये अन्साली इसलिए। इसेद विया बुरान में आ सकता है। तो अदिल्लाय ठफेरिया पुर्णा सुन्त के अंदर होगी है। लेकिन बतकभी वह ब्राहिजास दार्रेक्ट कुर्णा सुन्त बे कुर्णा सुन्त के अंदर कोई एक जुजिया, एक कानून बता दिया जाता ह एक उसूर बता दिया जाता है, एक कुलिया बता दिया जाता है, उस कुलिया और फादूले के नतीजे में दूसरे मसाइख कर दो उससे निकल रहे हैं। इसकी तरह एक अलग सा कोई अपना धड़ा कान की हुए है, पुरान सुनत से हर गिंद ऐसा नहीं है, कि फिक्ष की तारीफ के अदर के एक कैद और एक शर्त लगाए गई है, कि अदिल्लाय तफसीलिया से हासिल होने वाला अधियम जोता है, वो फिक्ष कहला है, यह दो कहते ह हमारे सामने हाट, अब इस सवाल बैदा होता है, कि इसके अदर फिक्ष, तफक्पो, गैरी बसीरत, फाहाम और समझदारी का क्या जोड़ है, हमने का आना, कि कि फिक्ष जो है, उसका वाला होता है, तफक्पो, समझदारी, तो भी अमने जिन्दगी के वसाइब ने देरी और आपकी जिन्दगी के, और कुरान और सुन्नत ने वो बता दे नहीं है, तो इस से क्या जोड़ है, तफक्पो का, गैरी बसीरत का क्या जोड़ है, यह एक जोड़ होता है, तफक्पो और फिक्ष की और गैरी बसीरत की क्या जोड़ है, इसके लिए पहले यह समझें, कि पुरान और क्रीब की कितनी आयात थे, शे हदार शेसोड़ है, और अहादीज का मजबूआ, परीब करीब मुकर्रादा को रिपिकित को हदफ करने के बाद, पच्छास अधार पर्स कर लिए तो ये पुरान और हगींच की जो छे अधार शेसोड़ शेसट आयात हैं, इन तमाम आयात के अंदर हमारी फिक्ष के मसायद जिकर लिए गया, हमारी अमली जिनदगी के मसायद के जिकर नहीं है, अलहम्दुलिल्लाह युपिलारमी में मेर और आप अमली जिनदगी के को मसायद है, नहीं, अर्रह्मान औरही में है, मारी युपियो मिद्दीन में है, साथी जिनदुलिल्लाह युपिलारमी में में अमली जिनदगी, यानि रोधा कैसे रिए नमाज कैसे पढ़ लिए है, ऐसा नहीं है इसमें, और ऐसे ही सुरह आप यात हमें ऐसी दिखाई लेती है, ऐसी नदर आती है, जिनके अदर हमारी अमली जिनदगी के मसायद बरह रास जिकर नहीं किले गए हैं, तो ऐसे की जो आहादीश का मजमूआ है, उस मजमूआ के अंदर भी, अक्सरो बेश्तर आहादीश के अंदर नसाये हैं, अल्लह कि विशली उम्म के अंदर क्या क्या मौमणात कुए क्या किसस थे अंबिया की किसस का तथक्रा है और इस बाते क्यामत है ये बहुं सारे मसायद ने वो 6666 आयात के दर जिक्र किये हैं तो फुकहार ने गो इस्तिमाद किया है वो करीब करीब 400 आयात ऐसी है सिर्फ 6666 ने सिर्फ 400 आयात ऐसी है जिनका तादूख हमारी अमली जिन्दगी के मसायद से यहां पर फिक्र की दरूरत है यहां पर तफक्व और बसीरत की दरूरत है इस लिए इसका नाम फिक्र रखा गया कि फिक्र का मतलब है तफक्व बसीरत चाहिए तो वो तफक्व और बसीरत इस मकसद के लिए चाहिए कि अमली जिन्दगी 14 साल 14 साल को यहीं होने वाले हैं अब उस वक्र से लाखों क्रोर इंसानों की अमली जिन्दगी के मसायद है इसके अंदर और कैब भी हम यह रहने है कि लिए साल कि साल के उस्थ iंस के लिए तफक्व और बसीरत की विए दूरवत है इसी तफक्व और बसीरत का नाम विद्ग रखा जाता है यानि फिए नाम है कि इन 400 आयात को हमने अपनी जिन्दगी के लागू करना है उसका इंदिवा और अपलाई करने के लिए वहां से हमने एज़ा सोर्स उनको इस्तेमार करना है और उसमें से अपनी जिंदगी के मसाइप लिगाने और यही काम सुकहाय के लामनी किया और नभी अक्रीम ﷺ के फरामीन में से बहुत बड़ा जफीरा है उसमें से एक छोटा सा पार्ट ऐसा है जिसके अंदर हमारे लिए फित्प और हमारी हमली जिंदगी के आकाम बियान किये गए है और जबाने की तर्दीली के साथ दिन के और हमत के और मुस्लमानों के फैलाओं के साथ नितने वसाइब पेश आने वाले जो हैं उनका हल इन ही चार सो आर और टायात और चार हदार अधीस के अंदर है तो इन से निकालने का नाम फित्प और गहरी बसीरत की ज़रूरत यहां पर पड़े इसलिए इस पन का नाम इस इलम का नाम फित्प तच्वीश किया गया और यह अधीस पर लिया गया जिसे नहीं आजीस वह जब खेक मैं लिल्लाह बिनी खेर यृवण युफख्यू फिद्दीन के ऐल्ला तल्हा झाला बलाई का एरादा फर्मा लेते हैं उसके साथ अल्दा तारा उसको और समझ दालिया दास अना देते हैं तो मैं अज़ ये कर दाता है कि बन्यादी दौर सब्सक्री ये दो चीज़ें हैं कौन सी जी एक पुरान और एक सुन्स पुरान और सुन्स से निकले हुए उसूल की रोश्णी में दो चीज़ें और शामिल हो जाती हैं जिसकी वज़ा से ये अदिल्ला तफ्सीरिया कहलाती है आप लोग अर्बी ग्रामल का सुबख बढ़ेंगे तो उसमें बाहित तस्मिया और जमाँ सिंगुलर प्लूरल और डूरल का कॉंसेट आपके सामने आएगा वाइज बस्मिया जमाँ का तो उसमें आपको पता चाल जाएगा कि अदिल्ला का जो लफ़ज है ये प्लूरल है तो अर्बी दुमान के दर कम असकम प्लूरल का इतलाग तीन अफराद कर होता है यतिन से जाइब होने चाहिए अगर दो होंगे तो उस पर अदिल्ला जमा का इतलाग नहीं हो सकता जमा नहीं बोदा जा सकता उस लफ़ज के लिए उसमाना के लिए तो यहां पर जमा बोदा गया है अदिल्ला तो यह बात यतिनी हो गई कि यहां पर गोझे जाइब चीनें. तीन हैं या तीन से जाना हैं. तो वो मैदभी आज़े डिता हूँ कि फुन चीनें, चाहा हैं फिर्फिर. एक पहरे नंबर पर फुरान और सुनत, पुरान दूसरे नंबर पर सुनत, तीसे नंबर पर है इजमा. खुट जनाब अभीय करीम स्वेल बादीम से जिनने फर्माया कि ना तज्टमियुक उम्मती अला गौलारा कि मेरी उम्मत जो है वो गुमराई पर यकजा नहीं हो सकी एकठी सौरी पिसारी उम्मत जो हो को दैटा कर इनको ले जाए गुम्राई के धारे के अदर बहा के अमेज़ा इनकों ऐसा नहीं होगा ये आप सब्सक्राइब की खुसूसियां में से एक खुसूसियत है पहली उम्च के साथ ऐसा हुआ कि पूरी की पूरी उम्मत जब बलत रवर्श पर चल पड़ी सारे नियम्मिकों के सारे छोड़ चार्टर बैट लेकिन जड़ाबे नबी करीम चल्बाएब की उम्मत जब एक खुसूसियत और आपकी ये फुसूसियत है ये उम्मत मिन हैसल मजमूब मजमूबा की हैसियत से ये गुम्रा नहीं नोट सकती इसलिए आप सब्सक्राइब की इस हदीश दे फुकहानी उसूल निकाना कि जिस बात पर तमाम सहाबा इकटे होके फैसला करने जिस बात के बारे में तमाम सहाबा इकटे होके फैसला करने कि ये बात ऐसे है तो वो इजत्माई बात होगी और वो गुम्राही की बात नहीं होगी और वो भी दीन का हिस्सा होगी कैसे सहाबा का इजमा मुदबर है ऐसे ही सहाबा के बाद तावरीन का इजमा तबा तावरीन का इजमा इन तमाम का यगजा होकर एक राहे कायम कर लेना ये एक उमत की एक अठार्टी है उमत के अंदर कानून साथी का Actually का 예, ये भी एक जूरिया समझागे है और की स्री चीज रहें? चौती चीजा क्यास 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 मतनले ये है के कुछ नमूने कुछ साम्प्लिंग हमेरा हमारे सामने पहने से मौझूद है अहगाम शरीयत की कि कुछ मवाखिय पर आप अधिया ने एक खास किसम का हुकम्यान समया उस हुकम की जो इल्लत और जो रीजन समय में आई इल्लत का एक बहुत बसी माना है और फिक को समझने के लिए इसके पहले उसूले फिक के बड़े लंबे चोड़े अभबाब ने बड़ी लंबी चोड़ी मपारिस हैं जो हमारे मदारे से दुनिया के अंदर दर्से इंजामी में तफसीर ने पढ़ाया जाता है यह सारे सब्ज़क्त तो वो इल्लक क्याजिस बनती है कैसे बनती है कि इन शराइप पर बनती है बाराल किसी एक खास मुश्तरका रीजन की वज़ा से उसको उठाकर दूसी जगा पर इस हुकम को इतला करते ना प्लाई करते ना यह क्यास कहलाता है और यह भी खुद नबे करीम स्लिल्ला अवाली वसल्तरक के सामने सहाबाए इकराम ने करके दिखाया और आप ने इसका प्रूर्व लिया अवाल रदी लगाराम वालुकम जबद रदी लगाराम को यमन का गुवर्नर बना आकर देजा आप स्लिल्ला अवाल स्लिम की तो आपने पर मुशेंगे तो खुकमराणी के मसायल भी तुमने वहाँ पर चलानी है वह शुद्धी लोगों के इस्शूज भी होंगे तो कैसे उनको सौर्फ करो किया तुम्हारी वो लाइन ओफ एक्शन क्या होगी महाँ पर जाएक तो उन्होंने का कि या सुलिल्ला स्बसे पहले मैं जो मुझे से मसला पूशा जाएगा ज्रयाफ किया जाएगा वो मैं पुरान इखकीम के अंदर तराश करो आप ऐसे लिए खुश हूए आपने फुली फरमाया कि अगर पुरान में ना में जो पितर जाओगे तो उन्होंने नE कहा कि या थूल्ला मैं थिस के अंदर आपको सुन्त में तर ततराश करने यही कोशश करूँ आपने परमाया कि या आपने अपल और फहम से قرآن و سنت کے جو حصول ہیں उनको सामने देखते हुए फैस्टा करने की कोशश करूँगा और इस पर आप सब्सक्राइब ने अल्ला दाला का शुकर अदा गिया और आपने फर्माया कि उस जात पार का शुकर है जिसने अपने रसूल के रसूल को इतना उंदा वहाम अका शुकर है यह पिरासा तो यह सारे के सारे उसूल قرآن و سنت से थाबित है और फिक्ती तारीफ बातों बातों के तना हमारे सामने आगई कि फित कहा जाता है कि हमारे अमनी अखकाम से मुतालबे शरीयत की वो रहनमाई जो शरीयत ही के बुल्यादी वावानी पुरान मुस्वनन से हासिए दाता है पुरान मुस्वनन से ही दोनों चीन आगे इंजमाहर के आसमी होती है इसका मुफ़ता तारूफ अग्ला वुल्मान या जाता है कि अखकाम मुसायल के अंदर बन्यादी अभवाब और मजामीं कौन कौन से होती है तो वो इन्शालला बन्यादी अगली नफिस्त के अंदर आप अधराब के साथ शेयर करेंगे और फिर उसके बाद जो बन्यादी तोर पर आख्राम और वसायश हमारे मतालिक है यानि नवाद सबसे पहला है तो नवाद के लिए जो बन्यादी उसकी जो की है नवाद के लिए वो तहारत की आख्काम है तो इन्शालला बन्यादी इराजाई में के तहारत के अख्काम से इसका आवाज कर लिया जाए और उसके अंदर हमारा इंशालला अब रजीव कोशश ही होगी कि यानि आप उमूमी तोर पर हमारे इस तरह सभी के खिते के अंदर फिक्थ हन्फी जो है इसको फॉलोग किया जाता है उसली जिए मुटतरिण से आता है अगर्चे फिक्थ हन्फी के साथ साथ एक मुटतरी तादाद और एक मिनी पुरवकार जिसम के लोग हमारे वो भी आहबाब हैं जो अहल-हदीथ मक्तवाई फिकर से तादूर रखते हैं तो वो भी एक खातफा राय है और तादूर अमल राय है तो उसके मताबित भी मसाई लगी जुरूर ठोगी और बसा काउट यह होता है कि कंप्रिटिब्ली जो फिक्थ है उसको भी सामने रखना पड़ जाता है आपास मसाई के अंदर कि फिक्थ हन्फी वाले जो यह मस्तर निकर करते हैं कि शाफिवाले क्या करते हैं आले थी जज़राद किया मसला है बंद्वाइज रिकर्ट के अदर और फिर इंशालों नदीर फिर सिख हन्फी के अदर आम तौर पर ये एक जैसे ये फैस्ट में पारिज आती हैं सिख की तारीफ के हवाले से तो ये भी गलत हैंदी हो जाती है क तो हम इसको भी ज्यादा से ज्यादा ब्यूद करने की कोशिश करेंगे कि सिख हन्फी ने अगर ये मौकटफ इस त्यार किया है तो इसके पीछे कौन सी हदीश है और दूसरी तरफ मौकटफ पर उनके पास भी बेरें किसम की आहादीश मौजूद हैं तो जिस मेंसे जिस को खिए पर पलगा ने जिस तो इसके आहाद मनी जबाह मौकटफ जिस तो इसके पास भी बेरें किसम का की आहादीश है